आज हम बनाएँगे एकदम रबड़ीदार मार्केट स्टाइल कुल्फ़ी। इसके लिए एक गिलास दूध लेंगे, दूध को गर्म होने देंगे। यहाँ पर हमने लिए हैं टोस्ट। ये बहुत ही आसानी से हर घर में मिल जाते हैं, बच्चों को भी बहुत पसंद होते हैं, चाय के साथ आप भी इनको खाते होंगे। तो बस पाँच टोस्ट को हम तोड़ लेंगे, छोटे बड़े कैसे भी टुकड़े कर लीजिए। इसको डालेंगे ग्राइंडिंग जार में। अब हम इसमें डालेंगे आधा कप चीनी। चीनी हम टोस्ट के साथ ही डालेंगे, इससे टोस्ट बहुत अच्छे से ग्राइंड हो जाते हैं और इसका बढ़िया फाइन पाउडर बन करके तैयार हो जाता है। तो चलिए इनको हम पीस लेते हैं। पीसने के बाद आप देख सकते हैं कितना बढ़िया इसका पाउडर बन करके तैयार हो गया है। और आप इसको अगर हाथ से छुएंगे तो आपको एकदम बारीक ये समझ में आएगा। तो इसी तरह से आपको इसको पीस लेना है। अब यहाँ पर दूध गर्म हो चुका है, तो ये जो टोस्ट और चीनी का पाउडर है इसको हम थोड़ा थोड़ा सा डालते जाएंगे और इसको मिक्स करते जाएंगे। फ्लेम को इस स्टेज पर लो ही रखना है। हमने मिक्स कर दिया है। अब हम इसको लगातार चलाएंगे जब तक ये पूरी तरह से मिक्स नहीं हो जाता। मिक्स होने के बाद ये थोड़ा सा थिक हो गया है, लेकिन अभी हम इसको दो तीन मिनट के लिए और अच्छे से पकने देंगे। धीरे धीरे इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो और भी ज़्यादा थिक हो जाएगी। तो आप देख सकते हैं पहले से ये काफ़ी गाढ़ा हो गया है और इसमें बबल्स जैसे बनने लगे हैं। बस अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसको हम ठंडा होने देंगे। देखने में कुछ ऐसा लग रहा है जैसे ये मावा हो। तो बस ठंडा होने के बाद इसको हम साइड में रख देते हैं। अब हम लेंगे ग्राइंडिंग जार और इसमें हम इस कुल्फ़ी के बैटर को डालेंगे और अच्छे से ग्राइंड करेंगे। ग्राइंड करने से कुल्फ़ी का जो बैटर है इसमें एयर बबल्स बन जाते हैं, जिसकी वजह से कुल्फ़ी बहुत ही बढ़िया एकदम मुँह में घुल जाने जैसी बनती है। तो आप देख सकते हैं जो कुल्फ़ी का बैटर है कितना स्मूथ हो गया है। अब बस इसको हम कुल्फ़ी के मोल्ड में भर लेंगे। आपके पास जो भी मोल्ड हो आप उनमें भर सकते हैं। कांच के गिलास हैं उसमें भी भर सकते हैं, या कोई डिस्पोजल वाली कटोरी गिलास कुछ भी हो उसमें इसको सेट होने के लिए रख दीजिए। बस ऊपर से गार्निश कर देते हैं ड्राई फ्रूट से। अब हम इसमें स्टिक लगा देंगे। अगर आपके में ढक्कन नहीं है या ग्लास ले रहे हैं तो पॉलीथिन को ऊपर से कवर करें, रबड़ से बांध दीजिएगा या फॉयल पेपर को आप रैप कर सकते हैं। चाकू से कट लगाइएगा और बस इसमें आप स्टिक लगा सकते हैं। इनको हम ढक्कन से कवर कर देते हैं और सभी को हम फ्रीज़र में सेट होने के लिए रख देते हैं। कुल्फ़ी हमारी छः सात घंटे में अच्छे से सेट हो चुकी है। तो लीजिए तैयार है एकदम रबड़ीदार मार्केट स्टाइल कुल्फ़ी। फ्रेंड्स ये बहुत ही टेस्टी लगती है, सिर्फ एक गिलास दूध से बन जाती है। तो आप इसको ज़रूर ट्राई करें, देखिएगा आपको बहुत पसंद आएगी। बिल्कुल नए तरीके की कुल्फ़ी है, आज से पहले आपने ऐसा तरीका कहीं नहीं देखा होगा। तो वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो फिर मिलते हैं अपने अगली रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।